तो यार वेलकम टू फर्स्ट एपिसोड ओफ बैटल ओफ त्री टाइफून्स तो यार इस सीरीस का पहला एपिसोड ही इसना इंटरस्टिंग है क्योंकि इस एपिसोड में टीम आयन मैन से आयन मैन, कैप्टेन अमेरिका और थोर लड़ेंगे बैट मैन से, वॉन्डर बूमे है वैसे यह बैटल नहीं होगा क्योंकि शायद आप यह सोच रहे होंगे यह आयन मैन, बैट मैन से लड़ेगा थोर वंडर बूमेन से लड़ेगा और कैप्ट एक्वे मैन से लड़ेगा तो यार ऐसा कुछ भी नहीं होगा बल्कि कोई भी कर्याक्टर किसी से भी लड़ सक बात करते हैं टीम आयन मैन के आयन मैन से तो आयन मैन बहुत ज़्यादा पाफुल म करेक्टर है यह हम सभी को बता है आयन मैन के पास है सुपर सोनिक फाइट, एनर्जी मैनुपलेशन, एनर्जी रिपलसर और यहीं नहीं सूपर डूपर स्ट्रेंथ, सूपर ड्यूपर लिएन आयन मैन की जो सबसे पाफुल थिंग है, वो यह है कि इसका दिमाग हो जाता तेजा है, क्योंकि इसने अपने दिमाग से भी तक क्या कुछ ने किया है, पचासी सूट्स को बनाना, और अवेंजर सैंड गे में टाइम मिशीन को बनाना, और यहीं नहीं, मार्क 85 जैस इतना पाफुल आर्मर बनाना, जो 6 के 6 इंफिनिटी स्टोन्स को भी असानी से जेल रहा हो, और सुबर डूबर हालक बस्टर, और यहां तक की ब्लीडिंग अज आर्मर जैसा बहुत बैतलिन सूट, और यहां तक अगर हम इसकी कोमिक्स की बात करें, तो वहां पे भी इसन स्ट्रेंथ, सुपर डूडिबिलिटी, सुपर इंडियोरेंस, सुपर रिफ्लेक्सिस, हीलिंग फैक्टर, और यही नहीं, उसका एक्स्पिरियंस बहुँ ज्यादा हाई लैविल का है, और कैप्टन अमेरिका के पास है, उसकी वाइब्रेरियम शील्ड, जीसे अब तक बस मंतर लगाया था कि जो भी सथोड़े को उठाएगा, उसमें फोर की शक्तिया भी आएंगी, तो यहार अब कैप्टन में भी फोर की शक्तिया है, यानि कि वो ठंडर मैनुपलेशन, लाइटनिंग मैनुपलेशन, स्ट्रो मैनुपलेशन, और भी जितनी भी थोर की पावर स वो कैप कर सकता है, टोर अब हम आते हैं थोर पे, तो यार thोर तो बहु़ जाता पाफ्वल है, उसके पास है लाइटनिंग मैनुपलेशन, धंडर मैनुपलेशन, स्ट्रो मैनुपलेशन, और यहीं नहीं, थोर के पास है συपर-do- किंग थोर बन चुका है और यून किंग थोर इमोटल है यह तो बात होगी थोर की पावर्स की लेकिन इसका सबसे अच्छा जब कोलिबरेशन मिलता है स्ट्रॉम ब्रेकर के साथ तो इसकी पावर लेवल बहुत हाई लेवल में पहुंचाती है क्योंकि जैसे हमने वकांडा मे एंट्रियों देखी उसके बाद आपको यह अंदाजा लगी गया होगा और यही नहीं इसके स्ट्रॉम ब्रेकर की कोलिबरेशन ने छे के छे इंफिनिटी स्ट्रॉंस को असानी से डिफेट भी किया है तो यहां टीम आइन मैन के पास कमाल के करेक्टर्स हैं तो यह आप ब क्यार्मर के अर्मर्टेशन नाया है लेकिन मो का सिर्फ करने के लिए करता क्यूंदध क्यादा कि लिए सबसे को माना जाता है और इसके लबारा बैटमैन की स्टर्ट्र के बहाँ-स बहुंता कमाल की होती है जिसका वाझा से से इसने आपन से-से कहे ज़ bumpy आ फुल आर्मर संबोक्स दफाइनल बैट सूट और यहां तक कि वह हैंड टू हैंड कॉमबैक भी जानता है उसके इमोटी लीटी भी है और हैंड रिंग भी है तो यहार अब हम मूव आउट करते हैं वंडर मूमेन पर तो यहार वंडर मूमेन से पहले मैं आपको यह यहाद द जैसे लैसू अफुरिबिलिटी और यही नहीं ऐसे ब्रैसलेट जो लाइटिनिंग को काबू करते हैं उसके पास है कमाल के वैपन्स जैसे लैसू ऑफ टूत गौर्ड स्व़रड शील्ड और यहां तक की सूपर ब्रैसलेट और यहार उसके पास सूपर डूपर वाइटिं और एविलिटी तो फ्लाइट तो यहार अब हम मूव आउट करते हैं एक्वा मैन पर एक्वा मैन प्रोटेक्टर ओफ ता ओशियन है और वह आदा हुमन और आदा एट्लांटिस है इसकी वज़ाद से पास कहीं ज्यादा अविलीटी जैए एक्वा मैन ने है क्वा मूवी में एक बड़ी सी शिप को भी लिफ्ट किया है और पानी के नीचे के ज़्यादा बड़े शेतानों को भी हराया है और पानी के नीचे ये बहुँ ज़्यादा तेज स्वीम करता है इसी की वज़ा से इसके पास है सुपर हुमन स्पीड और सुपर डूपर स्ट्रेंथ और एक वा आवर ओर ज्यादा इंक्रिस हो जाती है और इसकी वज़ासे वो सैवंध सीके मास्टडर बन जाता है और इससे वो सीं लाइफ को भी कंट्रोल कर सकता है और इस वैपनसे यन मिभी प्रुदूस कर सकता और को मिकस मेशने डार क् किया है और यहार इस वैपन से यह अर्थ तक को डिस्ट्रोय करने का दम रखता है तो अगर घूम फिर के कहें तो ट्राइडन बहुत ज़्यादा पाफुल है अब तो कंपारिजन खतम हो चुका है लेकिन में चीज बची है और वह रिजल्ट और रिजल्ट मैंने चार को मिक के उपर बात करें तो यहां पर टीम बैटमैन ज्यादा पाफुल लग रही है क्योंकि कोमिक्स में एक्वा मैन और उसके वैपन की पावर बहुत जादा इंक्रीज और यहां पर वंडर मुमें के पास भी गोर्ड किलर स्वोर्ड है तो यहां पर कोमिक के बैसिस पर यहाँ पर टिम बैटमैं जड़ां ज़ी है रस नबर टू और मूवी सस्ट तो अगर मुवी की बेसिअ की बात करें तो यहाँ पे टिम आय Đây amended आगे क्यों कि कोमिक्स को tub Store स्ट्रोंब्रेकर की पावर्स इतनी जादा नहीं हैं लेकिन मूविस में वो बाइफोस्ट कौन ले कदम रखता है और बाइफोस्ट से बड़े-बड़े प्लैनेट भी तबाह हो सकते हैं तो अगर हम मूविस की बेसिस के बात करें तो यहां पे टीम आयन मैं जीतेगी तो हम पर एंड गेम वाले थोर के साथ और अगर ऐसा होता है तो टीम बैटमैन जादा आगे होगी हां मैं यह मानता हूं कि थोर की पावर्स कितनी जादा कम नहीं हुई थी मोटा होने के बाद भी लेकिन यहां पर इसकी स्पीड और यह हमें मानना ही पड़ेगा कि उसकी कुछ पावर्स तो कम हुई थी और उन चोटे-चोटे पॉइंट्स का ही टीम बैटमैन इस्तिमाल कर सकती है और यहां से इजली तरीके से टीम आइनमैन को हरावी सकती है तो हम बात करते हैं रिजल्ट फोर की तो यहार इसमें भी सेमी बैटल होगा लेकिन यहां पे वैट थोर क की जगा स्लीम ड्रिम थोर की बात करेंगे अगर इंफिनिटी वर थोर इसमें आया तो इस मैच का रिजर्ट बहुत ही इंट्रस्टिंग होगा क्योंकि फिर यहां पे बहुत ज्यादा डेंजरस वैपन्स होंगे क्योंकि एक तरफ बैटमैन का हैल बैट आर्मर वंडर वु गौड़ किलर आर्मर लेकिन यहां पे टीम आयन मैन ज़्यादा पाफफुल लग रही है यहां पे स्ट्रोंब्रेकर की सारीकी सारी पावर्स है और इसके साथ साथ सोने पर सुवाग़ा दब मियो निर और अगर मियो निर भी इसमें है तो यहां पे इसी कारण की वज़ा स टीम आइन मैन जाद आ गया है और यहां पे इनके पाद गोड किलर आर्मर भी आ है आ मैं यह मानता हूं कि यह मैच काफी लंबा चल सकता है लेकिन आकरी में जीत टीम आइन मैन की होगी तो अगर यहां पे मेरे परसनल ओपिनियन की बात करें तो कोमिक के बेसिस पे टीम आपको के लगता है इन दोनों टीम को लेके कि इन दोनों टीम में ज्यादा पाफुल कोन है आप हमें कमेंड में ज़रूर शेर करना क्योंकि आपका ओपीनियन ही सबसे ज़रूर ही है यार अगर वीडियो अच्छी लगी हो तेज़ एक लाइक मार देना और वीडियो को एपिसोड खतम होता है तो मिलेंगे आपने किसी फ्लेच एपिसोड में तब तक के लिए गुडबाई and never forgets, it's your superhero studios and you all are superheroes 10 your shadows in the trees